ताजा अप्डेट और लेटेस्ट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें भारतियों का स्विस बैंकों में जमा धन 4 साल में पहली बार बढ़कर पिछले साल एक अरब स्विस फ्रेंक 7000 करोर रुपे के देया में पहुंच गया जो एक साल पहले की तुलना में 50 प्रतिशत की वृद्धी दर्शाता है स्विसलेंट की केंद्रिया बैंट के ताजा आकरों में यह बात सामने आई है इसके अनुसार भारतियों द्वारा स्विस बै का खातों में रखा गया धन 2017 में 50 प्रतिशत से अधिक बढ़कर 7000 करोर रुपे 1.01 एक अरब फ्रेंक हो गया इससे पहले तीन साल यहां के बैंकों में भारतियों के जमाधन में लगातार गिरावट आई थी अपनी बैंकिंग गोपनियता के लिए पहचान बनाने वाले इस बेश में भारतियों के जमाधन में ऐसे समय दिखी बड़ोतर ही हैरान करने वाली है जबकी मोरी, सरकार विदेशों में कालाधन रखने वालों के खिलाफ अभियान चलाने का दावा करती आ रही है स्विस नेशनल बेंक स्विस बेंक सालाना आकरों के अनुसार स्विस बेंक खातों में जमा भारतिय धन 2016 में 45 प्रतिशत घटकर सरसर दशमलब 6 करोड फ्रेंक लगभग 4,500 करोड रुपे रह गया एक तरफ भारतियों के पैसे में बड़ोतरी हुई है तो वहीं पाकिस्तान योंकि जमापुंजी में करीब 20 पीस फीसदी की गिरावट आई है यह राशी एक 1987 सेकंड इस आंकरे के प्रकाशन की शुरुआत के बाद से सबसे कम थी SNB के आंकरों के अनुसार भारतियों द्वारा स्विस बैंक खातों में सीधे तौर पर रखा गया धन 2017 में लगभग 6,891 करोड रुपे 99.9 करोड फ्रेंक हो गया वही प्रतिनिधियों या धन प्रबंदकों के जरिये रखा गया धन इस दौरान 112 करोड रुपे 1.62 करोड फ्रेंक रहा ताजां आकरों के अनुसार स्विस बैंक खातों में जमा भारतियों के धन में ग्राहक जमाओं के रूप में 3,200 करोड रुपे अन्य बेंकों के जरिये एक हजार पचास करोड रुप्य शामिल है। इन सभी मदों में भारतियों के धन में आलोच्य साल में बढ़ोतरी हुई। यदि आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। धन्यवाद।